नमस्कार, मैं रिया और आप देख रहे हैं Doctor Saheb. आज हम बात करने वाले हैं नवजात शिशुओं में जॉन्डिस की समस्या को लेकर और इस विषय में हमारे साथ जानकारी साझा करने के लिए मौजूद है बिहार के जाने माने नवजात शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर श्रवण कुमार। तो Doctor Saheb, बहुत बहुत स्वागत है आपको हमारे चैनल में।
धन्यवाद, नमस्कार।
Doctor Saheb, देखा जाता है कि आजकल जॉन्डिस एक आम समस्या हो गई है। बात अगर नवजात शिशुओं की कर ले तो उनमें कुछ ज़्यादा ही देखने को मिलती है। जन्म के साथ ही जॉन्डिस की समस्या उन्हें परेशान करती है। तो इसको किस तरीके से लिया जा सकता है कि आगे चलकर ये खतरनाक भी हो सकता है?
जी, नवजात शिशुओं में जॉन्डिस यानी पीलिया, आपको जान करके आश्चर्य होगा, ऐसे तो जॉन्डिस बहुत कॉमन है, नियरली सिक्सटी परसेंट बच्चों में जॉन्डिस होता ही होता है। और जॉन्डिस ऐसे सिक्सटी परसेंट गंभीर नहीं होते, लेकिन गंभीर कौन है यह जानना जरूरी है। तो गंभीर होने के लिए आपको पहले से जानकारी होनी चाहिए कि आपका बच्चे को जॉन्डिस तो नहीं होने की संभावना है। यानी ऐसे जॉन्डिस क्यों होता है, उसका सबसे कॉमन का कारण है कि बच्चों में हीमोग्लोबिन की मात्रा ज़्यादा होती है, क्योंकि बच्चों में जो बच्चा पैदा होता है तो माँ के पेट में बच्चे को ऑक्सीजन कम मिलता है, उसको कंपनसेट करने के लिए बच्चे का हीमोग्लोबिन बढ़ जाता है। लेकिन बच्चा पैदा होने के बाद उसको ऑक्सीजन, उसका जब लंग्स चलने लगता है, ऑक्सीजन की मात्रा उसके बॉडी में प्रचुर होने के कारण उसमें अब हीमोग्लोबिन ज़्यादा रहने की ज़रूरत नहीं है, तो हीमोग्लोबिन टूटता है और टूटने के कारण जब आरबीसी टूट करके जब हीम और टूटने के बाद वो बिलिरुबिन बनता है, जिसके कारण जॉन्डिस होता है। तो जॉन्डिस वो अक्सर जब तक आपका लीवर और इंटेस्टीन में बैक्टीरिया वगैरह सबका ठीक है, तब तक माने मोर देन 75% केस में आपको जॉन्डिस दिखाई नहीं पड़ता है, और दिखाई पड़ता भी है तो बहुत साधारण रहता है, जो थोड़ा दिन के अंदर ठीक हो जाता है। अक्सर जॉन्डिस दो तीन दिन के बाद दिखाई पड़ता है और एक हफ्ते के अंदर वह ठीक हो जाता है। लेकिन कुछ जॉन्डिस जो धीरे-धीरे रह जाते हैं, लेकिन अब जॉन्डिस कौन सा जॉन्डिस खतरनाक है? अगर जॉन्डिस पंद्रह मिलीग्राम से ज़्यादा है, तब वह उसे फोटोथेरेपी यानी बच्चे को भर्ती करके एक स्पेशल लाइट द्वारा उसको इसकी सिकाई की जाती है, जिसके कारण भीतर में जॉन्डिस कम हो जाता है और फिर उसको हम लोग धीरे धीरे फोटोथेरेपी कम करके भी ठीक करते हैं। और दूसरा है कि अगर बच्चा का दो हफ्ता के बाद भी अगर जॉन्डिस कम नहीं होती है तो हम लोग उसको और तरह के टेस्ट करने चाहिए। और जन्म के पहले हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चे और माँ का ब्लड ग्रुप, अगर माँ आर एच नेगेटिव है और बच्चा आर एच पॉजिटिव है तो जॉन्डिस होने की संभावना ज़्यादा होती है। अगर बच्चे की माँ का ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव है और बच्चा ए या बी है तो ए बी ओ इनकम्पेटिबिलिटी होती है, उसमें भी जॉन्डिस होने की संभावना होती है। तो अगर वो है तो हम लोगों को केवल फोटोथेरेपी से काम नहीं चलेगा, हो सकता है कि जॉन्डिस ज़्यादा हो और जॉन्डिस ज़्यादा होने से 20 मिलीग्राम से ज़्यादा होने के बाद वह ब्रेन में इफ़ेक्ट करता है। ब्रेन में इफ़ेक्ट होने से एनसेफलाइटिस होता है और बच्चे को बाद में भी उसको कर्निक्टरस हो जाता है, जिससे कि बच्चे का, बच्चे में अकड़न होती है, सुनाई कम पड़ सकता है। तो यह बहुत ही चिंता का विषय हो सकता है। तो जॉन्डिस ऐसे माने मैं बहुत स्थिति में सावधान होता है, लेकिन कभी खतरनाक भी हो सकता है। तो इसलिए हमें सजग रहना ज़रूरी है। जब तक सजग नहीं, जैसे मेरा कहना है सावधानी हटी दुर्घटना हुई, इस तरह हम लोगों को हर समय सावधान रहना चाहिए जॉन्डिस के प्रति।
तो शुक्रिया Doctor Saheb, जो आपने जानकारी दी है उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो आप डॉक्टर श्रवण कुमार को सुन रहे थे, जिन्होंने हमारे साथ जानकारी साझा की है कि नवजात शिशुओं में अगर जॉन्डिस होता है तो उसके क्या कारण होते हैं, किस तरीके से उसे देखा जा सकता है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। Doctor Saheb ने जो बातें बताई हैं वो आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेसबुक पेज को लाइक कर ले। साथ ही Doctor Saheb से आपके क्या सवाल है हमें कमेंट कर या मेल के माध्यम से भेज सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका शुक्रिया।